नमस्कार, मैं प्रोफेसर सुभाष चंद्र रॉय आज आपसे अधिगम का आकलन, अधिगम के लिए आकलन और आकलन का अधिगम विषय पर कुछ बातचीत करना चाहता हूँ। इस बातचीत के क्रम में जो पहला खंड होगा उसमें हम समझने की कोशिश करेंगे कि माँ-बाप बच्चों को विद्यालय क्यों भेजते हैं, सीखना क्या है, आकलन क्या है और अधिगम या सीखना तथा आकलन में संबंध क्या है। वार्तालाप के दूसरे खंड में हम समझने की कोशिश करेंगे कि आकलन कितने तरह के हो सकते हैं, जैसे कि अधिगम का आकलन, अधिगम के लिए आकलन और आकलन का अधिगम। और वार्तालाप के तीसरे खंड में हम समझने की कोशिश करेंगे कि इन तीनों प्रकार के आकलनों में क्या संबंध है और कैसे ये शिक्षा के उद्देश्य को प्राप्त करने में हमें मदद करते हैं। इनका जानना हमारे लिए, एक शिक्षक के लिए और मैं तो कहूँगा कि एक बच्चे के लिए भी कितना जरूरी है। हम यह समझने की कोशिश करते हैं कि माँ-बाप बच्चों को विद्यालय क्यों भेजते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि शिक्षा मनुष्य को बनाने वाली एक प्रक्रिया है, एक मशीन है जिसके तहत गुजरने से बच्चे एक वांछित, एक अच्छे इंसान के रूप में, जैसा कि हम बनाना उन्हें चाहते हैं, जिस तरह का मनुष्य उन्हें हम बनाना चाहते हैं, वैसा मनुष्य बन जाता। लेकिन मुश्किल यह है कि हम कैसा मनुष्य बनाना चाहते हैं, मनुष्य बनने के बाद वह कैसा दिखेगा या दिखेगी, यह तय करना आसान नहीं है, क्योंकि यह निर्भर करता है कि वह मशीन कैसी है, वो प्रक्रिया कैसी है। अतः शिक्षा की प्रक्रिया और शिक्षा के उद्देश्य को तय करना बहुत ही कठिन मामला है। और यदि मुझे शिक्षा को समझना है तो मुझे शिक्षा के उद्देश्यों को समझना होगा, पढ़ाई लिखाई के उद्देश्यों को समझना होगा, आखिर यह किस मकसद से दिया जा रहा है, सिखाया जा रहा है। दुनिया में विद्वानों और विद्वानों के समूहों ने अपनी अपनी नजरियों से इसे तय करने की कोशिश करी और हर नजरिए का जैसा कि होता है कि अपना गुण और दोष है। दुनिया में जितने भी स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, सबों की कुछ अच्छाइयाँ हैं तो सबों में कुछ न कुछ कमियाँ भी देखी गई हैं। और इसीलिए एक अच्छी शिक्षा व्यवस्था उसको मानी जाती है जिसमें सभी अलग-अलग विचारों, अलग-अलग नजरियों से ली गई अच्छाइयों को समेकित किया जाता है, जो एक तरह का मिश्रण होता है अच्छाइयों का। और इन सबको तय करते समय प्रायः हम देश, समाज की भौगोलिक स्थिति, वहाँ की ऐतिहासिक स्थिति, वहाँ की परंपराएं, वहाँ की राजनीतिक परिस्थिति, वहाँ की आर्थिक परिस्थिति, वहाँ की सामाजिक परिस्थिति, ग्लोबल वैश्विक स्थिति क्या है उस समय की और भविष्य की चुनौतियाँ क्या आने वाली है। समाज में, देश में, राज्य में और वैश्विक स्तर पर वैज्ञानिक चिंतन, सोच, प्रगति कहाँ पर है और मनोवैज्ञानिक शोध क्या कहते हैं, इन तमाम चीज़ों को एक साथ मिला करके हम देखने की कोशिश करते हैं और तब जा कर के हम इनका मंथन करते हैं। और इनको मथने के बाद जो निकलता है छनकर, उससे हम शिक्षा का उद्देश्य बनाते हैं। विशेषज्ञ फिर इन्हें तार्किक रूप से सजाते हैं और उन्हें विद्यालय आधारित, महाविद्यालय आधारित और विश्वविद्यालय आधारित बना देते हैं। फिर इन उद्देश्यों को जमीन पर उतारने के लिए, इनका क्रियान्वयन करने के लिए बनता है पाठ्यक्रम, सिलेबस, पाठ्यपुस्तक, शिक्षण अधिगम सामग्री, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, शिक्षक प्रशिक्षण, ये तमाम चीज़ों का निर्धारण होता है और ये चीज़ें अंत में शिक्षा के उद्देश्यों को विद्यालय और कक्षाओं तक ले जाने में मदद करती है। ये चीज़ें इसलिए की जाती हैं ताकि उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सके और हम जिस तरह का मानव निर्माण करना चाहते हैं, जिस तरह का मनुष्य बनाना चाहते हैं, हम उसे बना सकते हैं। और बारीकी से यदि हम देखें, तकनीकी आधार पर हम देखें, तो हम विद्यालय स्तर पर यह भी कोशिश करते हैं कि हर विषय के लिए और हर कक्षा के लिए, कक्षा के अंत में, वर्ष के अंत में, कोर्स के अंत में, उस विषय या उस कक्षा में बच्चा को कितना जानना चाहिए और किस तरीके से जानना चाहिए, इसकी भी तैयारी कर लेते हैं, इसकी एक सूची बना लेती है, जिसे हम अध्ययन के परिणाम के रूप में जानते हैं या अध्ययन के सूचक के रूप में भी देखते हैं। इसे अंग्रेजी में लर्निंग आउटकम एवं लर्निंग इंडिकेटर कहते हैं। यह उद्देश्य के बहुत ही छोटे टुकड़े होते हैं जिन्हें हम समय खंड में प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। ये लर्निंग आउटकम या लर्निंग इंडिकेटर्स हमें मदद करते हैं कि हम पता कर सकें कि हम मुझे इस समय तक कहाँ पहुँचना था और हम कहाँ पहुँचे हैं, बच्चों को कितना सीखना था और हम कितना उन्हें सिखा पाए हैं, बच्चे कितना सीख पाए हैं। ये तमाम चीज़ें हमको इनकी मदद से हम इनका आकलन कर सकते हैं। हाल ही में एन सी ई आर टी ने लर्निंग आउटकम की सूची तैयार करके देश के लिए एक बड़ा काम किया है। अब जब लर्निंग आउटकम, लर्निंग इंडिकेटर्स हमारे पास हैं, हम जानते हैं कि साल के अंत में या कोर्स के अंत में बच्चे को इस विषय में और इस कक्षा में इतनी बातें जान लेनी चाहिए, तो हमें यह समझना होगा कि जानने के बाद जो उसके व्यवहार में शारीरिक स्तर पे, मानसिक स्तर पे, मनोवैज्ञानिक स्तर पे, भावनात्मक स्तर पे, कौशल के स्तर पे जो परिवर्तन आएगा और जो उसके व्यवहार में परिवर्तन आएगा, वही अधिगम है। यह अधिगम किसी रूप में दिखाई दे सकता है, या चिंतन के रूप में दिखाई दे सकता है, या व्यवहार के कौशलों के रूप में दिखाई दे सकता है, या शारीरिक विकास के रूप में यह दिखाई दे सकता है, या किसी भी रूप में या अभिवृद्धि के रूप में दिखाई दे सकता है। ये एक तरह से बच्चे के संपूर्ण व्यक्तित्व से संबंधित किसी भी मामले में जो परिवर्तन होता है, जो सकारात्मक परिवर्तन होता है, जो लक्ष्य के अनुरूप परिवर्तन होता है, उसे ही हम सीखने का, सीखना कहते हैं या अधिगम कहते हैं। इस तरह की के परिवर्तन को हम निश्चित रूप से इसका आकलन कर सकते हैं। इसको हम जांच सकते हैं कि यह परिवर्तन हुआ है या नहीं हुआ है। ये जांचना बहुत आवश्यक है, आकलन करना इसका बहुत आवश्यक है। तो अधिगम के आकलन हम कई प्रकार से कर सकते हैं। आकलन इसलिए हम करते हैं क्योंकि इससे हमको पता चल जाता है कि बच्चा कितना सीखा है। इससे पता चल जाता है कि हम जो कर रहे हैं बच्चों को सिखाने के लिए वह कहाँ तक उचित है और कहाँ कहाँ उसमें त्रुटियां हैं, कहाँ कहाँ उसमें खामियां हैं। और इस तरह से हम अपनी खामियों को दूर करके बच्चों के सीखने की गति में हम परिवर्तन कर सकते हैं। बच्चों को आगे बढ़ाने के क्रम में हम परिवर्तन कर सकते हैं। हर बच्चे पे हम दृष्टि रख करके हर बच्चों में सीखने की प्रक्रिया को संतुलित कर सकते हैं और लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हैं। इसलिए आकलन बहुत ही आवश्यक है और आकलन सीखने की क्रिया का एक अभिन्न अंग है। आकलन कई तरह के होते हैं। जो एक आकलन है वह है अधिगम का आकलन। अधिगम का आकलन, इसका अर्थ है कि बच्चा एक खास समय में कितना सीखा, उसे कितना सीखना था और वह कितना सीखा। इसको जांचने के लिए हम कई तरह के टेस्ट लेते हैं, हम कई तरह के परीक्षण कर सकते हैं। हम क्लास टेस्ट लेते हैं, ले सकते हैं, हम साप्ताहिक टेस्ट ले सकते हैं, हम पाक्षिक टेस्ट ले सकते हैं, हम मासिक जांच कर सकते हैं, तिमाही कर सकते हैं, छमाही कर सकते हैं, वार्षिक स्तर पर भी हम परीक्षा लेते हैं। यह परीक्षा मौखिक और लिखित दोनों ही प्रकार के हो सकते हैं। कभी-कभी यह परीक्षा क्रिया आधारित भी हो सकती है। तो इस तरह से विभिन्न स्तर पे पढ़ाए गए हिस्से में से प्रश्नों को पूछकर जो परीक्षाएं ले जाती हैं और उसका मूल्यांकन करके देखा जाता है कि बच्चा पूरे में से कितना सीख पाया है, और उससे बच्चों के बारे में, उनकी सीखने के बारे में एक समझ बनती है शिक्षकों को, विद्यालय को, अभिभावक को कि हमारा बच्चा कहाँ पर है, दूसरों की तुलना में कहाँ पर है, विद्यालय में कहाँ पर है, दूसरे विद्यालयों की तुलना में कहाँ पर है, और अपने आप वह उद्देश्य की तुलना में कहाँ उसको पहुँचना था, लक्ष्य की तुलना में वह कहाँ खड़ा है। यह जानकारी अधिगम का आकलन, असेसमेंट ऑफ लर्निंग के माध्यम से हमें प्राप्त होता है। तो जब हम पढ़ाए गए हिस्से से प्रश्न पूछकर या जानने की कोशिश करते हैं कि बच्चा कितना सीखा है, यह अधिगम का आकलन कहलाता है। हमें इससे पता चलता है कि बच्चा कितना सीखा है और कितना नहीं सीखा है। अधिकतर हमारी परीक्षाएं अधिगम का आकलन, जिसे समेटिव इवैल्यूएशन भी हम कहते हैं, समेटिव असेसमेंट भी हम कहते हैं, अधिगम का आकलन ही होता है, क्योंकि इसी के आधार पर हम विद्यालयों में सभी अंकों को, सभी अलग-अलग खंडों में ली गई परीक्षाओं के अंकों को जोड़ करके और इसका हम रिजल्ट निकालते हैं, प्रोग्रेस कार्ड में भरते हैं और अभिभावकों को देते हैं या आपस में शिक्षक उस पर विमर्श करते हैं। यह अधिगम का आकलन असेसमेंट ऑफ लर्निंग कहलाता है। Assessment of learning, assessment of knowledge कहलाता है। यह व्यक्तिगत और सामूहिक भी हो सकता है। प्रश्नों के प्रकार अलग-अलग हो सकते हैं और अधिकतर इसमें एक खास बात होती है कि हम प्रश्नों के द्वारा बच्चों की सूचना को जानने की कोशिश करते हैं, बच्चों की जानकारी को जानने की कोशिश करते हैं, बच्चों की जानकारी लेने की कोशिश करते हैं, उनके पास कितनी जानकारियां हैं। तो यह एक तरह से सूचना ही इकट्ठा करने का आकलन होता है। इस आकलन में हमें बस इतना पता चलता है कि बच्चा को कितना जानना था और वह कितना जान पाया। इससे यह भी पता चलता है कि बच्चा दूसरों की तुलना में कहाँ पर है। इससे पूरे क्लास या स्कूल या जिले के बच्चे के बारे में भी पता चलता है कि कितने बच्चे औसत से ऊपर हैं या कितने नीचे, कितने बच्चे पास हुए या कितने फेल, कितने बच्चे किस वर्ग में उत्तीर्ण हुए। यह सब असेसमेंट ऑफ लर्निंग के माध्यम से हम जानते हैं। यह सब आकलन का अधिगम के माध्यम से हम जानते हैं। यह बहुत ही प्रचलित तरीका है जो सदियों से हमारे स्कूलों में चला आ रहा है। अमूमन तो ये साल में दो ही बार आता था, लेकिन अब सीसी के नाम पर छोटे-छोटे कालखंडों में भी यह होने लगा है। अंत में सबों को जोड़ करके औसत निकाल लिया जाता है और रिजल्ट आउट कर दिया जाता है। यह विषयवार होता है और कभी-कभी असंज्ञानात्मक क्षेत्रों का भी आकलन इसमें दिखाई देता है। लेकिन इसमें मूल बात है कि हम सिर्फ यह पता कर सकते हैं कि बच्चा कितना जानता है, यह सिर्फ जानकारी की जांच है और कुछ नहीं। और साथ ही हम इस जांच के माध्यम से, इस आकलन के माध्यम से एक बच्चे की तुलना दूसरे बच्चे से कर सकते हैं कि कौन कहाँ खड़ा है। इसमें बच्चों के सीखने के तरीके, सोचने के तरीके, सीखने की कठिनाइयाँ, व्यक्तित्व के अन्य गुणों, कौशलों के बारे में कुछ भी पता नहीं चलता, जो आकलन का एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है। एक दूसरे प्रकार का आकलन जिसे हम अधिगम के लिए आकलन कहते हैं, जिसे हम असेसमेंट फॉर लर्निंग कहते हैं, जिसे हम बहुत ही लोकप्रिय ढंग से फॉर्मेटिव असेसमेंट भी कहते हैं, यह बहुत ही महत्वपूर्ण आकलन का एक प्रकार है। आकलन का एक बड़ा उद्देश्य है कि अधिगम में मदद करना, सीखने की प्रक्रिया में मदद कर। आकलन न केवल ज्ञान और व्यक्तित्व विकास में मदद करती है, बल्कि सीखने की गुणवत्ता में भी वृद्धि करती है। इसके लिए एक शिक्षक के पास जो जानकारी चाहिए, एक शिक्षक के पास जो जानकारी होनी चाहिए वह है कि एक शिक्षक को शिक्षा का उद्देश्य पता होना चाहिए, व्यक्तित्व विकास के समस्त पहलुओं की जानकारी होनी चाहिए, कक्षावार एवं विषयवार उन्हें लक्ष्य, लर्निंग आउटकम्स, लर्निंग इंडिकेटर्स की पूरी जानकारी होनी चाहिए और प्रत्येक बच्चे की बौद्धिक एवं शारीरिक विशेषताओं की व्यक्तिगत जानकारी होनी चाहिए। शिक्षा शास्त्र की जानकारी बहुत आवश्यक है। पढ़ने पढ़ाने की विधियाँ, आधुनिक विधियाँ क्या हैं, अधिक प्रभावी विधियाँ कौन-कौन सी हैं, और सबसे बड़ी बात कि फीडबैक देने, हमें दूसरों को फीडबैक देने में महारत हासिल होनी चाहिए। और फीडबैक जो इस आकलन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। फीडबैक हम कहते हैं कि जब हम किसी की बात सुनते हैं, जब कोई काम करते हैं, किसी को काम करते हुए देखते हैं, तो उस काम के सुधार के लिए जब हम उनको सलाह मशविरा देते हैं तो यह एक तरह से फीडबैक है। इस अधिगम का उद्देश्य पास या फेल नहीं करना है, बल्कि सीखने में गति एवं गुणवत्ता लानी है। साथ ही यह भी इस प्रक्रिया द्वारा पता करना है कि एक शिक्षक के रूप में हमारे प्रयास में कहां-कहां चूक रह गई और हम कैसे उसमें सुधार ला सकते हैं। इसलिए ये दो बातें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। यूँ कहिए तो असेसमेंट फॉर लर्निंग, इसमें जो मुख्य दो और बातें हैं वह है, एक तो तत्काल सुधार की बात हम करते हैं, इसमें स्पॉट करेक्शन निहित है इसमें, और दूसरा है पॉजिटिव फीडबैक देने की प्रक्रिया जो कि हम इसमें देते हैं। और यही दोनों चीजें सीखने की क्रिया की गुणवत्ता साथ ही साथ उसके परिणाम को भी बढ़ा देता है, बच्चों को लक्ष्य तक पहुंचाने में बहुत हद तक मदद कर देता है। यह इस आकलन का एक प्रमुख हिस्सा है। इस प्रक्रिया में न केवल विषयगत बल्कि व्यक्तित्व के अन्य पहलू से संबंधित बातों पर भी नजर रखी जाती है। सिर्फ विषय की बात नहीं है, विषय के अतिरिक्त जो असंज्ञानात्मक पक्ष हैं, जिन्हें हम अमूमन असंज्ञानात्मक पक्ष कहते हैं, जो व्यक्ति के अंदर अन्य मेधाओं वाला क्षेत्र है, जो प्लेग्राउंड में दिखाई देता है, जो डिबेट डिस्कशन में दिखाई देता है, जो म्यूजिक आर्ट्स में दिखाई देता है, जो एक दूसरे से बातचीत करने में दिखाई देता है, जो एक दूसरे से सहयोग करने में, ये तमाम अन्य चीजों में दिखाई देने वाली जो मेधा है, उस मेधा के ऊपर भी इस पर नजर रखी जाती है और इसका आकलन किया जाता है। और आकलन इसलिए किया जाता है कि उसमें सुधार और गति लाई जा सके, उसको दुरुस्त किया जा सके। इसलिए अधिगम के लिए आकलन एक बहुत ही महत्वपूर्ण आकलन का तरीका है जो सीखने की क्रिया को और आगे बढ़ाने के लिए होता है। इसमें जो सामान्यतया हम विधि अपनाते हैं वह निरीक्षण की विधि हो सकती है या अवलोकन की विधि होती है। इसमें भागीदारी होती है, इसमें दूसरे के साथ व्यवहार, आपसी सहयोग, विपरीत परिस्थिति में निर्णय लेने की क्षमता, नेतृत्व की क्षमता आदि चीजें हम इस्तेमाल करते हैं। और इसमें मूल्यांकन हम अंक से नहीं बल्कि ग्रेड से करते हैं और यह रोज, हर घड़ी, हर वर्ग, हर गतिविधि के साथ चलने वाली क्रिया है। यह सतत है, यह सीखने सिखाने के साथ चलती रहनी चाहिए। इसे ही हम फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन कहते हैं। यह अधिगम के लक्ष्य को गुणवत्ता के साथ प्राप्त करने में सहायक होता है, इसमें कोई दो मत नहीं है। यह सीखने की गति को बढ़ा देता है। इस तरीके से कोई बच्चा वर्ग में छूटता भी नहीं है, कोई ऐसा बच्चा बचता भी नहीं है जिस पर ध्यान न जाए और जिसको सीखने में मदद न मिले और जो सीखने में आगे न बढ़ सके। सभी अपने अपनी गति से सीखते हैं। साथ ही शिक्षक भी अपने तरीके में सुधार लाता है, ला सकता है। आकलन के इस विधि द्वारा एक एक बच्चे के कमजोर और मजबूत पक्ष की पहचान हो जाती है, जिन्हें रिपोर्ट कार्ड में शब्दों में व्यक्त किया जा सकता है। अब जो तीसरे प्रकार का आकलन है वह है आकलन का अधिगम। यह जो आकलन की प्रक्रिया है इसको समझना और खास करके यह जो फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन है, असेसमेंट फॉर लर्निंग है, इसको समझना, यह समझना हमारे लिए बहुत आवश्यक है। एक्चुअली यह मानसिक प्रक्रिया है, यह एक क्रिया है जो मस्तिष्क के अंदर होती है, जिसे हम मेटाकॉग्निशन कहते हैं। और जब हम मेटाकॉग्निशन की निगरानी रखते हैं, जब उसको हम ऊपर से देखते हैं कि यह कैसे कैसे हमारे मस्तिष्क में सीखना होता है, बच्चों के मस्तिष्क में सीखना होता है, शिक्षक के मस्तिष्क में सीखना होता है, कैसे ये क्रमबार चलता है और कहाँ चूक होने से कमी रह जाती है और कैसे वहां पर उसको सुधार करें, यह जब हम अपने आप रिफ्लेक्शन कर लेते हैं, एक तरह से यूं कहिए कि हम जब इसका ऑब्जर्वेशन कर लेते हैं, देख लेते हैं तो और समझ जाते हैं और स्वतः सुधार करने लग जाते हैं, तो हम कहते हैं कि यह लर्निंग जो है, यह अधिगम जो है, यह आकलन का अधिगम है। हम अपनी ही प्रक्रिया को, अपने ही मानसिक प्रक्रिया को, अपने ही आकलन की प्रक्रिया को हम अधिगम के द्वारा उसको सीखते हैं कि यह कैसे हमारे मस्तिष्क में चलता है और कहाँ पर इसमें कमी रह जाती है और कहाँ पर इसे हम सुधार कर सकते हैं। यह एक बिल्कुल वैज्ञानिक क्रिया के तहत मस्तिष्क में हम सीखते हैं और उस वैज्ञानिक क्रिया को जब हम समझ लेते हैं, मेटाकॉग्निशन को समझना और उच्च तरीके का हो सकता है और साथ ही साथ अधिक मात्रा में हो सकता है। यह सेल्फ करेक्शन का माध्यम होता बन जाता है या सेल्फ इम्प्रूवमेंट का माध्यम बन जाता है और बच्चे और शिक्षक दोनों ही इसमें काबिल हो सकते हैं। धन्यवाद।